हेलो फ्रेंड्स, आज आप इस पैक को लगा लेंगे तो आपका चेहरा एकदम से साफ़ हो जाएगा, स्किन एकदम से ग्लो करने लगेगी। तो आपको इसको बनाने के लिए सिंपली लेना है एक चम्मच बेसन। दोस्तों, मैं आपके लिए बहुत ही अच्छे घरेलू रेमेडीज़ लेके आती हूँ, जिसको आप ट्राई करेंगे तो आपकी स्किन बहुत अच्छी हो जाएगी। और एक ही चम्मच भर के हमें लेना है इसमें मसूर दाल का पाउडर, जो आपके घर में दाल होती है रेड वाली, वो आप पीस के बारीक पाउडर अपने घर पे भी स्टोर करके रख सकते हैं। और इसमें थोड़ा सा कोकोनट ऑयल लेना है, ये हमारी स्किन को मॉइस्चराइज भी रखेगा और स्किन को टाइट भी करेगा, जो आपकी लूज़ स्किन हो गई है, और स्किन को बेदाग बनाएगा। साथ ही इसमें हमें दो चम्मच दही लेना है। दही आप अपने घर का लीजिएगा, खट्टा दही हो या फिर मीठा हो, कैसी भी हो, कैसी भी चलेगा इसमें। और अच्छे से इन सारी चीज़ों को मिक्स कर लेना है। सबसे कमाल की बात यह है कि ये पैक जो है आपके चेहरे पे स्क्रब का भी काम करेगा, पैक का भी काम करेगा और आपके चेहरे पे बिना फेशियल के ही फेशियल वाला लुक देगा। तो इसको बनाने के बाद में चलिए इसको लगाते हैं, देख लेते हैं। तो आपको इसको लेना है और अपने पूरे फेस पे अच्छे से मसाज करते हुए लगाना है। आपको चेहरे पे अच्छे से मसाज करना है चार से पाँच मिनट तक, क्योंकि हमारे चेहरे पे जितनी भी डेड स्किन है, गंदगी है, वो सारी साफ़ हो जाए और चेहरा एकदम से क्लीन हो जाए। तो पाँच से दस मिनट तक इसको रफ़ करना है। उसके बाद दस मिनट के लिए आपको छोड़ देना है। दस मिनट के बाद में आपको इसको सादे पानी से, नॉर्मल से उसको वॉश करना है। तो मैं आपको अपने
तो सिंपली इसको धोने के बाद भी मैं आपको इसका रिज़ल्ट दिखाने वाली हूँ। तो थोड़ा वेट कीजिए और उसके बाद मैं आपको अपने हैंड को वॉश करके दिखाती हूँ। तो ये देखिए रिज़ल्ट आपके सामने है। अगर आप इस तरीके से करेंगे तो आपकी स्किन भी ऐसे ही चमकेगी। जिस तरह से मैंने आपको ये बना के दिखाया है और करके दिखाया, उसी तरीके से आप बनाइए और लगाइए और अपने चेहरे को जो है एकदम से साफ़ गोरा बनाइए। ये बहुत अच्छा तरीका है, आपको ना पार्लर जाना पड़ेगा, ना ही आपके पैसे खर्च होंगे, घर पे ही अपने चेहरे को।